देश के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर में लगाय जाने वाले होर्डिंग्स और बेनर शहर की सुन्दरता को बिगाड रहे हैं ऐसे में निकमायुक्त ने जनप्रतिनिथियों से अपील की है कि वो शहर को स्वच्छ बनाये रखें और होर्डिंग्स लगाने से परहेज करें देखें स्वच्छ में देश भर में तीन बार स्वच्छता काताच हासित करने वाला इंदौर शहर एक बार फिर अवैद होर्डिंग्स बैनर और पोस्टर से पटा पड़ा है अवैद रूप से शहर के हर चाराहे पर होर्डिंग्स लग गए हैं जो शहर की सुन्दर्ता पर दाग लगा रहे हैं इसने एक और जहां मेयर मालीनी गौड ने जनप्रतिनीधियों से अपील की थी वहीं अब निगम कमिशनर आशीश सिंग ने भी मूर्चा संभाल लिया निगमायुक्त आशीश सिंग ने जनप्रती निधियों से अपील की कि शहर की सुन्दरता कायम रखने में सहयोग दें और होर्डिंग्स लगाने से परहेज करें निधियों से अपील करना चाहूंगा कि यह सब हमारे काम को बढ़ाने वाली चीज़ें होती है और शहर को एक दरीके से शहर का रूप जो है बिगाडने वाली चीज़ें होती है तो आप लोगों के माद्रते हों से मेरी अपील लेगी कि क्रपया इससे बचे और बैनर है कि माध्यम से भी देखते हैं तो अगर इस चीज़ से जितना ज़्यादा बचा जा सके उतना बेतर है और हमारी तरफ से कारवाई ने जनता जारी रहेगी जो भी थोड़े बहुत बच्जे हुए है बैनर पोस्टर वाज़ा है देखे हम लोगों ने वो सोचा जरूर था लेकिन शहर के जन्प्रती निद्छी ही होर्णिक से माध्यम से शहर की सुंदरता बिगाड़नी का काम कर रहे हैं अब बारी नेताओं की है जनता के साथ शहर हित में नेताओं का जाग रुक होना भी बेहत जरूरी है ऐसे में आशीष सिंग्ग की अपील का नेताओं की सेह पर क्या अज़र पड़ता है ये देखना दिल्चस्प होगा प्यूर रिपोर्ट अम्पी न्यूस इंद और